Good evening. आज कम समय में कुछ अच्छा बनाना था तो बनाया सोया मसाला पुलाव। तो इसके लिए सबसे पहले पानी उबलने रख दिया और उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया। और जब तक पानी उबल रहा था तब तक मैंने एक गिलास चावल लेकर उन्हें अच्छे से धो दिया और फिर उन चावलों में पानी डालकर साइड में रख दिया। और इतनी देर में पानी भी उबल गया था तो उसमें सोया चंक्स डाल दिए और अच्छे से मिक्स करके उसको ढककर उसको भी साइड पे रख दिया। और अब मैंने एक आलू लेकर उसको छील लिया। अच्छा, मैंने इसमें बासमती राइस इस्तेमाल करे हैं, आप कोई से भी राइस इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब आलू छीलने के बाद उसको पीसेस में कट कर लिया। अब आलू के पीसेस में पानी डालकर उसको भी साइड में रख दिया। आलू के पीसेस मीडियम साइज़ के काटे थे। अब मैंने दो प्याज और थोड़ा सा लहसुन लेकर उनको छील लिया। उसके बाद लहसुन को बारीक बारीक चॉप कर लिया और प्याज को ना स्लाइस में काट लिया। और पुलाव के लिए जब भी प्याज काटो ना तो ऐसे बड़े बड़े मोटे मोटे स्लाइस ही करना। तो चलिए अब हमारे दोनों प्याज कटकर रेडी हो गए हैं और अब हम टमाटर काट लेते हैं। और टमाटर के साथ ही इसमें दो हरी मिर्च भी काट लेंगे। और अब हमारे प्याज टमाटर कटकर रेडी हो गए हैं। तो चलिए इतनी देर में हमने जो सोया चंक्स गर्म पानी में भिगोए थे वो भी सॉफ्ट हो गए हैं, उनको छानकर उनका पानी अलग कर देंगे। और अब उन सोया चंक्स में ठंडा पानी डालकर उसे अच्छे से धो लेंगे। ठंडे पानी से धोने के बाद उसको अच्छे से निचोड़ लेंगे, बहुत अच्छे से इसका पानी निकाल देना है। और अब हमें इसे मैरिनेट करके रखना है। इसके लिए मैंने इसमें डाली है दही, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। अब इन दही और मसालों को सोया चंक्स में बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। जब सोया चंक्स को मैरिनेट करके रखते हैं ना तो इससे इनका टेस्ट बहुत इन्हेंस हो जाता है। दही और मसाले मिक्स करने के बाद इनको भी साइड पे रख देंगे। अब हम कुकर में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसमें जीरा डालकर भून लेंगे। जीरा भूनने के बाद इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे और अब इस गरम-गरम तेल में प्याज डाल लेंगे। प्याज डालने के बाद इसको ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेंगे। प्याज हमारे भूनकर रेडी हो गए हैं तो बस अब हम इसमें वो सोया चंक्स डाल देंगे जो हमने मैरिनेट करके रखे हुए थे। और बस अब इसमें आलू भी डाल दिए। सोया और आलू को थोड़ी देर भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। प्रेशर कुकर में बाद में आराम से नरम हो जाएंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और अब मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। टमाटर भूनने के बाद मैंने इसमें डाल दी हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक।
और इसके बाद मैंने इसमें डाला एक चम्मच भरकर पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला बहुत ही टेस्टी लगता है चावलों के साथ, आप लोग एक बार डाल के ज़रूर देखना। और अब मैंने इसमें डाल दिया डेढ़ ग्लास पानी। एक ग्लास चावल लिए थे तो मैंने उसमें डेढ़ ग्लास पानी डाला है। और पानी डालने के बाद अब मैंने इसमें चावल डाल दिए हैं और इनको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसको बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, नहीं तो चावल टूट जाएंगे। और अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक विसिल आने तक इसको पका लेंगे। तो चलिए इसमें विसिल आ गई है और अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और कुकर को ऐसे ही रख देंगे। इसकी भाप नहीं निकालनी है, अपने आप ही इसकी भाप जब निकल जाए तब इस कुकर को खोलना है। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि बहुत ज़्यादा मेहनत करने का मन नहीं करता है और अच्छी चीज़ खाने का मन करता है जिसमें ज़्यादा समय भी ना लगे, तब आप बनाएं इस सोया मसाला पुलाव को। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार होता है और इसे बनाने में बस पंद्रह बीस मिनट ही लगते हैं। तो चलिए लगा लेते हैं हम अपनी प्लेट, दही, सलाद और सोया मसाला पुलाव। एंजॉय।